Hello everyone, welcome to my channel. So आज मैं आपको बताने वाला हूं कि एक्यूरेट Tyre Pressure आपको अपनी गाड़ी में कितना मेंटेन करके रखना है। इसके रिगार्डिंग बहुत से कमेंट्स मेरे पास आते हैं कि मुझे अपनी गाड़ी में कितना आइडियल Tyre Pressure अपनी गाड़ी में मेंटेन करके रखना है, या फिर मुझे कितने टाइम ड्यूरेशन के बाद अपने Tyre Pressure को बदलवाना है, या फिर क्या मैं नाइट्रोजन डलवा सकता हूँ, क्या मैं नॉर्मल एयर प्रेशर में नाइट्रोजन को मिक्सअप करवा सकता हूँ। आज सभी सवालों के जवाब आपको मिलने वाले हैं और ये ऑल इन वन वीडियो होने वाली है उन सभी लोगों के लिए जिनको भी हवा से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये बात जान लीजिए, स्कूटर्स के वेट के अकॉर्डिंग हमें उसमें हवा रखनी होती है, हमें उसमें एयर को मेंटेन करना होता है। तो उसके लिए कंपनी क्या करती है, आपको प्रॉपरली एक मैनुअल प्रोवाइड किया जाता है कि जिसमें आपका एक्यूरेट Tyre Pressure को डिनोट किया जाता है कि आपको इतना Tyre Pressure अपनी गाड़ी में मेंटेन करना है या इतना Tyre Pressure आपको अपनी गाड़ी में रखना है। एक्टिवा के फ्रंट डैशबोर्ड में आपको उसमें एक चिट चपकी हुई दिखती होगी, फोटो आपको शो हो रही होगी, जिसमें कि लिखा हुआ है कि आपको फ्रंट में 22 एंड रियर में 29 रखना है। अगर मैं बात करूं वर्स्ट केस सिनेरियो की, वो ये है कि अगर आप उसमें तीन बंदे चल रहे हैं प्लस सामान कैरी कर रहे हैं तो वो वर्स्ट केस सिनेरियो हो जाएगा, क्योंकि उसमें आपको अपनी गाड़ी में Tyre Pressure ज़्यादा मेंटेन करना पड़ेगा। तो मैं उन लोगों को भी लेके चलूंगा जो लोग अपनी गाड़ी में मैक्सिमम लोड डालते हैं और अपने काफ़ी सारे वेट को भी कैरी करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये बात जान लीजिए कि 22 यानी कि फ्रंट में 22 बोल रहा है और रियर में 29 बोल रहा है, यानी कि रियर में 29 बोल रहा है। वो बात अपनी जगह पे सही है क्योंकि कंपनी उस हिसाब से आपकी गाड़ी के Tyre Pressure को मेंटेन और या फिर Tyre Pressure को आपके चेक करती है। लेकिन अगर मैं बात करूं इंडियन रोड कंडीशंस के हिसाब से, या फिर मैं एक सिचुएशन लेके चलता हूं कि एक्टिवा सिक्स जी आपकी 106 किलो की है और आपकी एक्टिवा वन एटी फाइव एक सौ नौ किलो की है और सुजुकी बर्गमैन का तो वेट बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है ना। तो ये बात बहुत ईजिली जस्टिफाइड है कि आपको सुजुकी बर्गमैन में काफ़ी ज़्यादा एयर प्रेशर रखना पड़ेगा एज कंपेयर टू एक्टिवा वन एटी फाइव और एज कंपेयर टू एक्टिवा सिक्स जी। लेकिन एक्टिवा सिक्स जी और एक्टिवा वन एटी फाइव में आपको दोनों में इक्वली ही आपको मैनुअल में लिखा गया है कि इक्वली Tyre Pressure आपको फ्रंट में 22 एंड रियर में 29 आपको मेंटेन करके रखना है। तो हम लोग बात करते हैं जनरल टॉपिक पे, यानी कि आपको कितना रखना है, आपको किस हिसाब से आपको Tyre Pressure मेंटेन करना है। मैं कैटेगरी वाइज बात करूंगा, तो जिस भी कैटेगरी में आप फिट होते हो तो उस कैटेगरी के हिसाब से आप अपनी गाड़ी में Tyre Pressure रख लीजिएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं इंडिविजुअल पर्सन लेके चल रहा हूं, यानी कि एक महीने का हिसाब लगाते हैं कि एक महीने में मुश्किल से आप एक हफ्ता ही किसी और को बैठा के चल रहे हो और आपने 20 से 25 दिन आप इंडिविजुअल चल रहे हैं, तो उस केस में आपको अपनी गाड़ी में फ्रंट में आपको 25 psi रखना है एंड रियर में आपको 32 psi रखना है। ये है एज एन इंडिविजुअल, और सामान तो हर कोई कैरी करता है, और अगर सामान नहीं भी कैरी करते हैं, आप सिंगल चलते हैं, तो भी आपको इतना वेट, आपको इतना Tyre Pressure मेंटेन करके रखना है।
अब बात करते हैं सेकंड सिनेरियो की, जो कि है आपका दो लोग बैठे हुए हैं आपकी गाड़ी में। अब दो लोग, अब हर हर कोई का वेट अलग अलग होता है। इंडिविजुअल में बात कर रहा हूं, अगर किसी का वेट 60 किलो है, 70 किलो है, 50 किलो है, 40 किलो है, 80 किलो है, 90 किलो है, 100 किलो है, तो उसके हिसाब से आपको अपनी गाड़ी का मेंटेन करना है। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक वर्स्ट केस सिनेरियो ले लिया कि किसी का वे, वेट जो है वो 100 केजी है, वो 100 केजी भी है और प्लस सामान भी थोड़ा बहुत वो कैरी करके ला रहा है। तो क्या है उस केस में आपको फ्रंट में 25 तो रखना ही रखना है, वो तो मैंडेटरी है, लेकिन आपको रियर में आपको कितना रख लेना है, फिर आपको 33, 34 में चले जाना है। 33, 34, एक पीएसआई आपको आगे बढ़ा देना है। अब बात करते हैं सेकंड केस की, जिसमें कि आपको दोनों लोग का वेट मिला के 100 केजी हो रहा है, यानी कि दो व्यक्ति बैठे हुए हैं, दोनों का वेट मिला के 100 केजी हो रहा है, या फिर मैं ये कह रहा हूं कि टोटल ऑन वेट आपका 100 से अबव निकल रहा है, तो आपको फ्रंट में 26 कर लेना है, एक पीएसआई को आगे बढ़ा देना है और आपको रियर में 35 कर देना है, रियर में 35 पीएसआई करना है। इस हिसाब से आप करेंगे तो आप उसमें वेट भी कैरी कर सकते हैं, कुछ सामान भी कैरी कर सकते हैं और आप दोनों लोग उस गाड़ी में चल सकते हैं। अब थर्ड केस में एक आता है कि इंडिविजुअल व्यक्ति तो चल ही रहा है, लेकिन सामान काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि उसका मूवमेंट कुछ इस प्रकार होता है कि वो अपनी गाड़ी में सामान कैरी करता है, यानी कि गोडाउन वगैरह का सामान कैरी करता है, काफ़ी सारा सामान अपनी गाड़ी में लेके आना आता है वो। तो उस हिसाब से भी आपको अपनी गाड़ी में फ्रंट में 25 रखना है एंड रियर में आपको 33 रखना है। क्यों 33 रखना है? क्योंकि अब बात समझिए कि अगर मैं आपसे बोल दूं कि बहुत लोग क्या करते हैं कि जब मैं अपनी गाड़ी में हवा डलवाने के लिए गया तो एक बंदा ने कहा था, क्या कहा था कि मेरी गाड़ी में उसने आगे के टायर पे उसने 35 कर दिया था एंड पीछे के टायर में उसने 40 कर दिया था, कि यह बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, आपको बिल्कुल भी इस तरह की चीज़ें नहीं करनी। तो उन्होंने मेरे साथ ये कर दिया था, तो मैंने उनसे कहा था कि मैं आपको बताता तो आप ये करते, आपने अपने से हवा क्यों डाली? तो उन्होंने बोला अरे भैया मेरे पास रोज़ 100 लोग आते हैं, रोज़ मेरे से इतनी हवा डलवा डलवा के जाते हैं। मतलब आपने इससे क्या सीखा? मेन ये चीज़ हो जाती है यहाँ पे कि लोगों को अभी भी नॉलेज नहीं है कि आपको कितना Tyre Pressure मेंटेन करना है। तो आपको अपनी गाड़ी में अगर आप इंडिविजुअल चल रहे हैं, अगर आप दो लोग को लेके चल रहे हैं, तीन लोग को लेके चल रहे हैं, ऐसे तीन लोग तो अलाउड नहीं है, फिर भी अगर आप कभी बहुत वर्स्ट केस में अगर आप फंस चुके हैं तो तीन लोग को ले जा रहे हैं आप, तो किस हिसाब से आपको हवा मेंटेन करनी है। तो अगर मैं एक बार फिर से आपको पूरा फिर से बता देता हूँ कि एक ब्यौरा दे देता हूँ आपको कि किस प्रकार आपको Tyre Pressure मेंटेन करना है। अगर आप इंडिविजुअल चल रहे हैं, हल्का फुल्का सामान कैरी कर रहे हैं, तो फ्रंट में आपको 22, 23 रखना है। तो अगर 22 तब रखना है जब आप नॉर्मल ऐसे नॉर्मल आपको एक हाईवे रोड में निकल रहे हैं, लेकिन आप इंडियन रोड कंडीशन को देखते हुए आपको फ्रंट में 24, 25 तो रखना ही रखना है एंड रियर में आप 32, 33 की तरफ जा सकते हैं। अगर आप दो लोग चल रहे हैं, सामान कैरी कर रहे हैं, फ्रंट में 25 रखना है एंड रियर में आपको 34 करना है। अगर आप तीन लोग, अगर आप दो लोग चल रहे हैं, सामान कैरी कर रहे हैं, तीन लोग चल रहे हैं, सामान कैरी कर रहे हैं, फ्रंट में आपको 26 कर लेना है और रियर में आपको 36 कर देना है। तो ये है आपका परफेक्ट बैलेंस आपकी गाड़ी में एग्जैक्ट Tyre Pressure का। लेकिन मैं यही कहूँगा कि कभी भी ज़्यादा हवा मत डलवाइए। ज़्यादा हवा डलवाने से क्या होता है कि आपकी गाड़ी जंप करती है और आपकी गाड़ी जब रोड में गड्ढे वगैरह आते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा जर्क अपनी बॉडी में महसूस होगा। इससे क्या होगा कि आपकी गाड़ी के सस्पेंशन जो है वो टूटने के चांसेस हो जाते हैं और गाड़ी में जो टायर है वो ब्लास्ट हो जाता है, क्योंकि टायर रोटेशन होगा, जब रोटेशन होगा तो फ्रिक्शन क्रिएट होगी, फ्रिक्शन क्रिएट होगा तो टायर फटने के चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि अंदर की जो हवा है वो गर्म होने लग जाती है।
अब बात करते हैं कि क्या आप लोग अपनी गाड़ी में नाइट्रोजन डलवा सकते हैं। तो जी हाँ, बिल्कुल आप अपनी गाड़ी में नाइट्रोजन डलवा सकते हैं। Nitrogen as compare to normal air काफ़ी ज़्यादा हल्की होती है एंड आपके टायर के आप, आपके टायर को काफ़ी ज़्यादा वो कूल रखती है, ठंडा रखती है। तो क्या अगर मेरी गाड़ी में पहले से हवा है तो क्या मैं उसमें नाइट्रोजन डलवा सकता हूँ? तो जी हाँ, आप पुरानी हवा में, यानी कि अगर आप, आपने नॉर्मल हवा डलवाई है तो आप उसमें नाइट्रोजन डलवा सकते हैं और आप नाइट्रोजन वाली हवा में नॉर्मल हवा भी डलवा सकते हैं अब अपने सिचुएशन के हिसाब से। तो अभी ऐसा सच नाइट्रोजन की बिल्कुल भी नीड नहीं है, तो अभी तो नॉर्मल टेम्परेचर ही है। लेकिन अगर आप अपनी गाड़ी की रनिंग आपकी 15 से 20 किलोमीटर रहती तो अपनी गाड़ी में नाइट्रोजन प्रेफर कीजिए, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा as compare to normal air, because उससे आपको ज़्यादा माइलेज मिलेगा, क्योंकि टायर आपके हीट नहीं करेंगे, जल्दी हवा खत्म नहीं होगी। तो इससे क्या हुआ कि आपकी गाड़ी आपको अच्छा माइलेज देगी एंड आपकी गाड़ी में आपको चलाने के बाद एक अलग सा एक्सपीरियंस फील होगा, क्योंकि मैंने अपनी गाड़ी में नाइट्रोजन डलवाया था तो मुझे एक अच्छा एक्सपीरियंस फील हुआ था। तो ये थी फुल ऑन डाउट वाली सीरीज की अगर किसी को भी कोई भी डाउट है, अगर आपको एयर से कोई भी डाउट है, मतलब आपको हवा कितनी मेंटेन करनी है, तो ये था फुल ऑन कि आपको कितनी हवा अपनी गाड़ी में डलवानी है। मेरे पास Activa one five B S six है, तो बहुत मेरी जितनी भी ऑडियंस है, मेरे जितने भी लोग मेरे को देखते हैं, तो उनके पास maximum Activa one five B S six ही या फिर एक्टिवा सिक्स ही है। इसलिए मैं इस गाड़ी से रिलेटेड आपको बता रहा हूँ। मैं इस सीरीज़ को मैं बाइक से कनेक्ट नहीं कर रहा हूं और ना ही मैं इस सीरीज़ को अपने कार से कनेक्ट कर रहा हूं। मैं जस्ट इस सीरीज़ को अपने स्कूटर से कनेक्ट कर रहा हूं। और मैं यही बताना चाहता हूं कि जिसके पास सुजुकी बर्गमैन है या फिर हाई हाई एंड स्कूटर जिसका वेट थोड़ा ज़्यादा होता है, तो उसमें आपको फ्रंट पे 29 या फिर कभी कभी तो फ्रंट पे 26, 27 ऐसे मेंटेन करना पड़ता है एंड रियर में थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। तो ये थी आज की full on detailed video. Hope सबको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching. Love you all guys, bye, take care.